दोस्तों, हाल के दिनों में एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में। इस रिपोर्ट के ऊपर बहुत से सवालिया निशान उठ रहे हैं। जिस तरह से इस रिपोर्ट को कैलकुलेट किया जा रहा है, भारतीय सरकार उसको क्रिटिसाइज कर रही है। ऑल्दो ऑपोजिशन यहाँ पर गवर्नमेंट को घेरने की कोशिश कर रही है, क्योंकि भारत में इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली जो हंगर है वो बढ़ गया है पहले की तुलना में। अब यहाँ मैं आप सभी से एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ कि क्या आपको भी वाकई ऐसा लगता है कि भारत में जो हंगर है वो पाकिस्तान, श्रीलंका और बांग्लादेश की तुलना में बढ़ा हुआ है, और इंडिया को जो अफगानिस्तान की कैटेगरी में रखा गया है जहां पर सीवियर हंगर देखने को मिलती है, कितना आपको ये जस्टिफाइबल लगता है? आइए अब शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की, जहां पर आपको देखने को मिलेगा कि हंगर क्या होता है, हिडन हंगर क्या होता है, क्यों हम इस रिपोर्ट को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, क्या कारण है और साथ के साथ क्या वे फॉरवर्ड हो सकता है। इसके अलावा हम ये भी समझेंगे कि भारतीय सरकार ने क्या कदम उठाए हैं हंगर को घटाने के लिए या कम करने के लिए। आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, लेकिन उससे पहले हमारे एक कोर्स प्रारंभ के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। प्रारंभ 4 14 नवंबर से शुरू हो रहा है और इस कोर्स में आपको वो सभी फीचर मिलते हैं जो आपके UPSC Preparation के लिए इंपॉर्टेंट हैं। इस कोर्स से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं seven double zero seven nine three one nine one two पे। आइए आप शुरुआत करते हैं आज के इस टॉपिक की। देखिए, सबसे पहले आपको जानना होगा कि ये रिपोर्ट पब्लिश कौन करता है। हम बात कर रहे हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स की। इसे पब्लिश करता है Concern Worldwide and Welthungerhilfe. ये दो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एनजीओज हैं, जो इस रिपोर्ट को पब्लिश करते हैं हर साल। अभी हाल के दो सालों में भारत ने बहुत सारा क्रिटिसाइज किया है इस रिपोर्ट को। इसके पीछे बहुत से रीजंस हैं, लेकिन हम दो के बारे में यहां पर बात करने वाले हैं। पहली चीज कि यहां पर जो हंगर की डेफिनेशन है, भारत ने उसी के ऊपर सवालिया निशान उठा दिया है। दूसरी चीज, यहां पर जिस मेथड से इसे कैलकुलेट किया जा रहा है उसके ऊपर भी भारत को संशय है। अब ऐसा क्यों? देखिए, आप एक बात समझिए कि यहां पर टोटल चार डायमेंशंस को कवर किया जा रहा है, यानी चार इंडिकेटर्स हैं यहाँ पे। उन चार इंडिकेटर्स में से जो चाइल्ड से डील करते हैं, जैसे कि मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे, जैसे child stunting, child wasting, mortality. अब अगर इनकी बात की जाए तो ये कहीं ना कहीं अडल्ट पॉपुलेशन से मेजर नहीं कर पा रहे हैं, तो जिसकी वजह से भारत ने यहां पर कहा है कि भैया आप ये जो चार इंडिकेटर्स यूज कर रहे हो इसमें से तीन तो बच्चों के हेल्थ केयर के हैं, तो आप इससे इंटायर पॉपुलेशन के बारे में कैसे कमेंट कर सकते हो। दूसरी चीज, जहां पर चौथे इंडिकेटर के बारे में भारत ने बात की है, वहां पर कहा है कि आप प्रोपोर्शन ऑफ अंडर नरिशमेंट को मेजर कर रहे हैं, बट इसके लिए आप ओपिनियन पोल का कंडक्ट कर रहे हैं इसमें क्या होता है कि बेसिकली आपको आठ सवाल दिए जाते हैं और आपके पास ओपिनियन पोल बेस्ड कुछ आंसर्स करने होते हैं और उसके हिसाब से ये रिपोर्ट पब्लिश होती है। बट यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम और है। पहली चीज तो ओपिनियन पोल बेस्ड है ये जो भी मेथड जिसके थ्रू ये सर्वे कंडक्ट हो रहा है। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि जो सैंपल साइज लिया गया है वो तीन हजार का है। अब एक आ, आप बात समझिए कि इंडिया की पॉपुलेशन है 135 करोड़ के आसपास, वैसे तो इससे कहीं ज़्यादा है बट स्टिल हम 135 करोड़ भी लेके चलें। ये 135 करोड़ लोगों के बारे में अगर आप बात करें और उसके लिए एक सैंपल साइज ले रहे हैं 3000 का, तो कहीं ना कहीं ये जस्टिफाइबल नहीं है। और इसी बात पे गवर्नमेंट कहते हैं कि इनके मेथडोलॉजी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से एक्चुअल में इंडिया में जितनी हंगर चल रही है उसको हम ठीक से कैलकुलेट नहीं कर पा रहे हैं। क्योंकि भारतीय सरकार का ये भी मानना है कि हमने बहुत सी स्कीम्स लॉन्च की हैं और इन स्कीम्स का कुछ तो रिजल्ट दिखे। बट एक चीज यहाँ पर और भी है, जब हम बात करते हैं स्टंटिंग की, वेस्टिंग की, तो हम बात कर रहे हैं हिडन हंगर की, हम एक्चुअल हंगर के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखिए बहुत एक माइन्यूट सा फर्क है हंगर और हिडन हंगर के बीच में। हंगर का मतलब क्या है? जब आपको भूख लग रही है, आप अपने आप को पर्याप्त खाना या कैलोरीज नहीं दे पा रहे हैं, वो है हंगर। अगर मान लीजिए आप खाना खा रहे हैं बट उसमें वो न्यूट्रिशनल वैल्यूज नहीं है, तो दैट इज हिडन हंगर। तो कहीं ना कहीं ये एक डिफ्रेंशिएट करने की जरूरत है कि क्या वाकई में हम हंगर को कैलकुलेट कर रहे हैं या हिडन हंगर को कैलकुलेट कर रहे हैं। हो सकता है कि भारत हिडन हंगर के फॉर्मेट में अच्छा परफॉर्म ना कर रहा हो। जैसे आपने देखा है कि भारत में जो 50% महिलाएँ हैं, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे भी कहता है कि 50% जो वुमेन्स इंडिया में देखने को मिलती हैं उनमें कैल्शियम की कमी रहती है, एनीमिक है वो, खून की कमी है उनमें। तो इस तरह के जब आप सैंपल साइज को देख रहे हैं, जहां पर आप एक बड़ी पॉपुलेशन के ऊपर ये सर्वे कंडक्ट कर रहे हैं और वहां पर ये हिडन हंगर की चीजें निकल के आती हैं, तो वाकई देखने में लगता है कि इंडिया में हिडन हंगर एग्जिस्ट करता है, बट हंगर एग्जिस्ट करता है इस चीज में मैं डाउट करता हूं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? देखिए, वर्ल्ड की सबसे बड़ी खाना वितरण की स्कीम जो है that is PDS, public distribution system, India में चल रहा है। अब यहां पर एक्चुअल में तीन चार चीजों के ऊपर फोकस किया जाता है, जैसे वीट के ऊपर, राइस के ऊपर और पल्सेस के ऊपर। अब एक्चुअल में क्या होता है कि यहां पर न्यूट्रिशनल वैल्यूज के ऊपर हमारा इतना फोकस या तवज्जो नहीं है। ऑल्दो पोषण अभियान लॉन्च होने के बाद से इसके ऊपर यानी हिडन हंगर के ऊपर भी हमारा कहीं ना कहीं फोकस है, बट स्टिल मैं ये कहना चाहूंगा कि इस स्कीम के द्वारा हमने कोशिश ये की है कि इंडिया में हंगर को हम रिड्यूस कर सकें। और इतने सालों से ये स्कीम चल रही है तो उसके बेसिस पे ये कहना कि इंडिया में अभी भी हंगर एग्जिस्ट करता है, दैट इज डिबेटेबल. कहीं ना कहीं वो इनकी कैलकुलेशन मेथोलॉजी में कहीं ना कहीं कमी एग्जिस्ट करती है।
अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? वैसे तो देखिए ग्लोबल हंगर इंडेक्स के दौरान हम ग्लोबल लेवल पे, रीजनल लेवल पे और नेशनल लेवल पे हंगर को कैलकुलेट करते हैं। अब जब इसे कैलकुलेट करते हैं तो हम देखते हैं कि वेरियस कंट्रीज का स्कोर कितना रहा है। तो इंडिया का स्कोर ऑल्दो 2000 के आसपास हम 35 पॉइंट के आसपास थे। अब ये जो आपका हंगर का लेवल है इंडिया में पहले की तुलना में घटा है और इंडिया का स्कोर आज की डेट में 29.1 के आसपास है। ऑल्दो अभी भी भारत सीरियस हंगर की कैटेगरी में आता है, जो कि काफी डाउटफुल केस है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? आप एक चीज देखिए, इंडिया की रैंकिंग और अफगानिस्तान की रैंकिंग में कुछ ज्यादा फर्क नहीं है। अफगानिस्तान का रैंक इस साल रहा है 109। आप देखिए जहां पर तालिबान अभी अपना मतलब कहीं ना कहीं कब्जा बरकरार रखे हुए हैं, जहां पर खाने के वांदे पड़े हुए हैं, ऐसे देश की तुलना भारत से हो रही है यहां पे। दूसरी चीज यहां पर आप देखिए पाकिस्तान का जो रैंक है वो है 99। अब आप एक चीज समझिए कि पाकिस्तान में इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं और उसकी रैंकिंग अगर हमसे अच्छी है तो कहीं ना कहीं इनके जो मेथड्स हैं इसमें फ्लॉज हैं। अब तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, आप श्रीलंका की रैंकिंग देखिए। श्रीलंका की रैंकिंग है 64। यहां पर इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं, यहां पर ब्रेड के दाम यानी कि रोटी के जो दाम हैं वो स्काई हाई जा चुके हैं, इतनी यहां पर इन्फ्लेशन चल रही है। एंड स्टिल अगर वहां पर आप ये कह रहे हैं कि हंगर डिक्रीज हो रहा है तो इंडिया में तो फिर सवालिया निशान उठाने बनते हैं इस रिपोर्ट पे। तो अगर हम बात करते हैं भारत की, ऑल्दो पिछले साल हमारी रैंकिंग थी 101 के आसपास 116 कंट्रीज में से, और इस साल हमारी रैंकिंग 121 कंट्रीज में से क्या है आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। वैसे तो मैं भी आपको बता सकता था बट स्टिल अब यहां आपको एक चीज समझ में आ गई होगी कि कहीं ना कहीं एक छोटा सा दिमाग में संशय तो पैदा हो चुका है कि एक्चुअल में जो ये रिपोर्ट पब्लिश हो रही है इसमें पूरी तरह से इंडिया का पक्ष नहीं रखा जा रहा है। क्यों? क्योंकि दो चीजें हैं यहाँ पे। आप एक चीज समझिए कि जो सैंपल साइज है वो 3000 का बहुत छोटा है, कहीं ना कहीं उस सैंपल साइज को आपको इंक्रीज करने की जरूरत है। दूसरी चीज, जो आपने क्वेश्चंस ओपिनियन पोल बेस्ड बना रखे हैं उसको आप डिटेल में लेके जाइए। आप उसमें जो भी डिटेल चाहिए आपको जिससे पता लग सके कि देश में क्या सिचुएशन चल रही है, आप उसके लिए पॉइंटर्स क्रिएट कीजिए ताकि अच्छे से वो सर्वे के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट हो सके। तीसरी चीज जो आपको ध्यान यहां पर देनी है, देखिए जब आप ग्लोबल हंगर इंडेक्स को कैलकुलेट कर रहे हैं, जो आपके चार इंडिकेटर्स हैं आप उनको और ज़्यादा डाइवर्सिफाई कीजिए, आप उनके अंदर सब पार्ट्स या इनको किसी मेजर हेडर्स के अंदर लेके आइए, क्योंकि ये आपको एक कंप्लीट पिक्चर नहीं दे पा रहे। क्योंकि आप ये देखिए जाम्बिया जिसको 108 रैंक पे रखा गया है वो कहीं ना कहीं इंडिया से इतनी अच्छी हालत में तो नहीं है।
इंडिया की अगर हम बात करते हैं, मैं आपको कुछ एक चीज़ें बताना चाहूँगा। जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में आपने सुना होगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या है? जहां पर हमने कहा है कि 2030 तक हम कोशिश करेंगे कि जो आपके इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं, जैसे जीरो हंगर हो गया, इन सभी को हम अचीव करेंगे। इसमें टोटल 17 आपके गोल्स हैं, टारगेट्स वगैरह इसमें अराउंड 169 है। हम उन सभी को फुलफिल करेंगे बाय 2030। इसमें से एक टारगेट आता है जो गोल 2 के अंडर आता है, दैट इज जीरो हंगर। मतलब हम हंगर को हर फॉर्म में खत्म करना चाहते हैं। साथ के साथ हम फूड सिक्योरिटी को इंप्रूव करना चाहते हैं, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर को प्रमोट करना चाहते हैं और न्यूट्रिशनल वैल्यूज लोगों में इंप्रूव करना चाहते हैं। अब इसी में एक चीज आती है, यानी इसी इंडिकेटर का एक पार्ट है 2.1.1। इसमें यह कहा जाता है कि जो देशों में अंडर नरिशमेंट चल रही है, जहां पर हम ये देखते हैं कि हम जितना खाना खा रहे हैं उसमें कितनी कैलोरीज हैं और वो कैलोरीज क्या सफिशिएंट हैं किसी की हेल्दी लाइफ को मीट करने में, हम उस तरह की अंडर नरिशमेंट को खत्म करेंगे, एंड करेंगे बाय 2030। ये इसका एक एजेंडा है। अब यहां पर आप ये देखिए, नीति आयोग ने एक इंडेक्स सेम इसी तर्ज पे बनाया। नीति आयोग ने इसको नाम दिया एसडीजी इंडेक्स। अब इस इंडेक्स में क्या हुआ कि हाल के सालों में, यानी मैं बात कर रहा हूं 2020-21 की, इंडिया ने जब इस सर्वे को कंडक्ट किया तो इंडिया ने ये पाया कि हमारा स्कोर पहले, यानी पिछले साल 35 हुआ करता था, यानी कि 2019-20 की मैं बात कर रहा हूं, अब ये इंप्रूव होके 47 तक पहुंच गया स्कोर। तो इसका मतलब है कि हम एस्पिरेंट कैटेगरी में आते हैं 0 टू 49 के बीच में। अब यहां पर अगर आप देखते हैं इन जनरल, तो भारत के 9 ऐसे राज्य हैं जहां पर इसका स्कोर पहले की तुलना बहुत अच्छा रहा है, यानी कि नेशनल एवरेज से, यानी नेशनल एवरेज मैंने आपको कहा कि 47 के आसपास है, तो इससे भी बेटर रहा है। इसमें हरियाणा, छत्तीसगढ़, झारखंड, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, मेघालय और बिहार जैसे एरिया आते हैं। अब यहां पर अगर आप देखते हैं कि एक्चुअल में इंडिया अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो हाँ, ये चांसेस जरूर है कि इंडिया में कहीं ना कहीं अगर डाटा अच्छे से कैलकुलेट किया जाता तो इंडिया में हंगर के जो अभी वैल्यू मिल रही है शायद वो और कम हो सकती थी, इंडिया का रैंक जो है वो और बेटर हो सकता था। बट क्योंकि यहां पर इस इंडेक्स में इसे ढंग से कैलकुलेट नहीं किया गया, भारत ने इसे कैलकुलेट किया तो भारत में इसके आप रिजल्ट्स भी देख रहे हैं कि हम ये देख रहे हैं कि इंडिया के अंदर जो हंगर है एक्चुअल में वो कम हो रहा है, बट इंटरनेशनल रिपोर्ट्स में वो नहीं दिख रहा है, बिकॉज इंटरनेशनल रिपोर्ट्स में वो ढंग से पब्लिश नहीं हो पा रहा है, वो ढंग से रिकॉर्ड कैलकुलेट नहीं किया जा रहा है। तो आपको ये समझना होगा कि कहीं ना कहीं ये एक ऐसी कोशिश है जहां पर भारत की इमेज को धुलमिल किया जाए इंटरनेशनल लेवल पे, हम उसके अगेंस्ट कहीं ना कहीं वॉइस रेज कर रहे हैं। यहां पे आपको समझना होगा कि जो नीति आयोग का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स है उसमें हम अगर अच्छा इंप्रूव कर रहे हैं तो हम वैसे भी ओवरऑल इंप्रूवमेंट देख रहे हैं भारत में। उसके अलावा अगर हम सेम टाइम की बात करें आप अगर इंडिया की रिपोर्ट के बारे में बात करें, चलो आप नहीं बिलीव करते हैं तो आप देखिए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट जो 2022 में पब्लिश हुई थी, इसमें यह कहा गया था कि भैया भारत 10 गोल्स में अच्छा इंप्रूव कर रहा है और इसमें से तीन गोल ऐसे हैं जो आप डायरेक्टली कहीं ना कहीं हंगर इंडेक्स से रिलेट कर सकते हैं। एंडिंग हंगर में हम अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा कोई गवर्नमेंट का रिकॉर्ड भी नहीं कह रहा, ऐसा कहना है सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट का। साथ के साथ इंडिया ने हेल्थ और वेलबींग में भी अच्छा परफॉर्म किया है, तो इनमें भी अगर हम अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो हमें ये समझना होगा कि कहीं ना कहीं इस रिपोर्ट में कुछ कमी है और इसको दुरुस्त करने की ज़रूरत है, जैसा कि भारत अभी डिमांड कर भी रहा है। अब यहाँ पे अगर मैं सेम टाइम की बात करता हूँ, like I will talk about कि 1995 में इंडिया में इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो था वो था 80 पर थाउजेंड। अब अगर हाल फिलहाल की बात की जाए 2019 की, तो ये जो आपका रेट है ऑलमोस्ट 57% से डिक्लाइन करके अभी 33 पर थाउजेंड पे पहुंच गया है। तो कहीं ना कहीं इंडिया में हम हर पायदान पे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, हेल्थ एंड वेलबींग में भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। पहले की तुलना में काफ़ी हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है हमारे हेल्थ केयर सेक्टर में, बट स्टिल ये कहीं ना कहीं जब रिफ्लेक्ट नहीं होता है आपके इंटरनेशनल लेवल पे तो हमें दुख होता है और इसी वजह से हम उसके अगेंस्ट कई बार वॉइस भी रेज करते हैं। इसके अलावा सेम टाइम पे अगर हम बात करते हैं इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव की, तो आप देखिए कि भारत का जो स्टॉक मार्केट है वो अप्रॉक्सीमेटली 2000 से लेके 2022 के बीच में अप्रॉक्सीमेटली अप्रॉक्सीमेटली 16 टाइम ग्रो करा है। यानी कि अगर 2000 की हम बात करते हैं तो इंडिया का सेंसस था अराउंड 3600 के आसपास, आज की डेट में ये 57,000 के आसपास है। तो अगर हमारा इन्वेस्टर्स वगैरह का पैसा इतना बढ़ा है तो आप ये देखेंगे कि भारत के अंदर पैसा आ रहा है। अब ये तो बात हुई सिर्फ स्टॉक मार्केट की। आप देखिए भारत के अंदर बिलियनर्स के जो नंबर्स हैं वो भी एक्सपोनेंशियली इंक्रीज किए हैं। जैसे आप देखते हैं कि 2000 के आसपास भारत में सिर्फ 9 बिलियनर्स थे, आज की डेट में ये 200 से ज़्यादा हैं। फॉर्ब्स मैगजीन के अंदर ये पब्लिश हुआ था कि यूएसए और चाइना के बाद भारत ऐसी कंट्री है, तीसरी ऐसी कंट्री है जिसमें सबसे ज़्यादा बिलियनर्स आपको देखने को मिलते हैं। अब कहीं ना कहीं आप ये सोच रहे होंगे कि ठीक है लोग बिलियनर्स बन रहे हैं, इससे आप ये तो नहीं कह सकते कि इकोनॉमिक कंडीशन से आप हंगर को मिटा पा रहे हैं। बट एक चीज़ समझिए कि कहीं ना कहीं अगर इकोनॉमी में वो चीज़ इन्वेस्ट हो रही है, आप ये देखिए कि इंडिया की जो जीडीपी है अभी हम पांचवें नंबर की सबसे बड़ी इकोनॉमी है। आप ये देखिए कि इतना पैसा अगर इकोनॉमी में इन्वेस्ट हो रहा है तो उसके अकॉर्डिंगली ये जो नंबर्स हैं वो मैचअप नहीं हो पा रहे हैं। तो इस वजह से भारत ने अभी हाल के दिनों में ये जो रिपोर्ट पब्लिश हुई थी इसके बारे में क्रिटिसाइज किया है। आप कुछ चीज़ों के ऊपर ध्यान दीजिए।
देखिए, इंडिया में पीडीएस स्कीम्स चलती हैं, उसके अलावा हम पोषण अभियान चला रहे हैं, हम मिड डे मील स्कीम्स चला रहे हैं, तो जिसके बेसिस पे आपको ये समझना होगा कि गवर्नमेंट ने सफिशिएंट स्टेप्स लिए हैं। ऑल्दो हिडन हंगर को लेके अभी भी मैं ये कहूँगा कि एक डाउटफुल केस है, बट स्टिल हंगर इंडिया में इतना ज़्यादा परसिस्ट नहीं कर सकता बिकॉज ऑफ दीज स्कीम्स। कहीं ना कहीं इनकी जो इम्प्लीमेंटेशन है वो भी दुरुस्त है, क्योंकि मिड डे मील स्कीम्स ऐसी है कि जिसके बारे में आप रिकॉर्ड्स वगैरह चेक भी कर सकते हैं आरटीआई के थ्रू। बट स्टिल मैं यहाँ पे एक पॉजिटिव नोट पे इसे एंड करना चाहूँगा। देखिए, अगर इंटरनेशनल कम्युनिटी में ये चीज़ कही जा रही है कि इंडिया में कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं हंगर को लेके, तो इंडिया को उसके बारे में देखना चाहिए। हमें हर रिपोर्ट को सिरे से नकारने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम अपने खुद के कुछ डाटा वगैरह कलेक्ट करके इस चीज़ को वेरीफाई कर सके ऑन ग्राउंड तो बेटर रहेगा। इसमें फ़ायदा ये रहता है कि एक्चुअल में अगर कहीं पर हंगर एग्जिस्ट कर भी रही है भारत में, ऑल्दो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि इंडिया में हम एब्सोल्यूट ज़ीरो हंगर पे पहुँच चुके हैं, क्योंकि हंगर तो एग्जिस्ट करती है, वो नंबर वेरी हो सकते हैं, बट यहाँ अगर हम इसे ग्राउंड लेवल पे अच्छे से वेरीफाई करके हम बेटर वे में अपनी पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे तो इससे भविष्य में हम ज़ीरो हंगर को अचीव कर पाएंगे। 2030 का हमारा जो टारगेट है, अगर 2030 नहीं तो उसके एक दो साल के अंदर ही हम इसको अचीव कर पाएँ तो वो बेटर रहेगा। कहीं ना कहीं हम आने वाले हमारे डेमोग्राफिक डिविडेंड के ऊपर अच्छे से फोकस कर पाएंगे। आप एक चीज़ समझिए कि अगर हम हंगर के ऊपर फोकस करते हैं तो इससे क्या होगा, लोगों की हेल्थ इंप्रूव होगी। अगर लोगों की हेल्थ इंप्रूव होगी तो इससे डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है हमारा, उसको हम सक्सेसफुली कहीं ना कहीं रिप कर पाएंगे, उसके बेनिफिट्स को कहीं ना कहीं इंजॉय कर पाएंगे और इंडिया की इकोनॉमी को जो हम सोच रहे हैं कि 5 ट्रिलियन करना चाहते हैं, हम उसको भी अचीव कर पाएंगे। बिकॉज आपको ये समझना होगा कि जो 5 ट्रिलियन की इकोनॉमी है इसमें लोगों का पार्टिसिपेट करना इकोनॉमी में मस्ट है, और यहाँ पर इनइक्वालिटी इंडिया में जो एग्जिस्ट कर रही है हमें उसे भी एलिमिनेट करना होगा। हम उसे जितना कम कर सकें जो इनइक्वालिटी है उससे कहीं ना कहीं सोसाइटी में जो सोशल अनरेस्ट है उसकी पॉसिबिलिटीज़ को हम कम कर पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।